बिहार में एक बार फिर से मौसम का मजाज बदल चुका है। ऐसा लग रहा है मई के महीने का आगाज बारिश और आंधी तूफान के साथ होगा। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं बलकि मौसम विभाग ने ये पूरवनुमान चताया है। आयमजी के मुताबिक राज में रविवार और सुमवार को जहमा जहम बारिश के आसार है। साथी तेजा आंधी भी आ सकती है। बताते चले आपको कि पटना मौसम विभ्यान केंद्र के मुताबिक तीन माई तक सुबे में मौसम खुशनुमा बना रहेगा। वहीं करीब दस से ज्यादा जिलो में दो दिन के लिए अंधी तूफान को लेकर यलो अलर्ट जारी किया गए है। बतादे चले आपको की पटना मौसम विज्ञान के इंद्र की ओर से जारी ले टेस्ट अपडेट में आज कई जगा बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। बिहार के जिन जिलों में बारिश वर्जपात का अलर्ट जारी किया गया है उनमें पूर्वी चमपारन, गुपाल गंज, सिवान, भोजपूर, बकसर, सारंच शामिल है। मौसम विज्यान के मुताबिक इंजिलों में रविवार सुभा में बारिश ओले गिरने की संभावना है। वहीं साथ ही 30 से 40 किलोमेटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवा चलने का भी पूर्वनुमान लगाया गया है। ऐसे में मौसम विज्यानिकों ने लोगों से सतरक रहने की अपील की है। तो शुकरवार को जहां पारा उपर चड़कर 41 डिगरी को पार कर गया था। वहीं शनिवार को एक बार फिर से इसमें गिरावट देखने को मिली, सुबे में अधिक्तम तापमान सबसे ज्यादा वालमी की नगर में रिकॉर्ड किया गया है, यहां पारा 37.5 डिग्री दर्च किया गया है, जो कि शुक्रवार के मुकाबले 0.5 डिग्री कम ही रहा, वहीं पटना में अधिक्तम तापमान में गिरावट आई यहां पारा 35.5 डिग्री रहा, जहां गया में 34.6 और अंगाबाद में 37, नवादा में 34.7, जमुई में 35.5, शेखपूरा में 35.2, बाका में 36.6 डिग्री दर्च किया गया, वहीं अगर हम दूसरे शेहरों की बात करें तो दूसरे शेहरों की स्थिती देखें तो मुजफरपूर में पारा जरूर उपर गया है, यहां शनिवार को अधिक्तम तापमान में 37.5 डिग्री पहुँच गया, वहीं वैशाली में 34.7, नालंदा में 34.1 डिग्री दर्च किया गया, अगर हम बेगुसराय की बात करें तो बेगुसराय में 34, सुपॉल में 33.5, अरर्या में 32.6, कटिहार में 33.7, मोतिहारी में 36, पुर्णिया में 34 डिग्री डिकॉर्ट किया गया, हाला कि जिस तरह से रविवार और सुमवार को आंधी तूफान का अलर्ट है, ऐसे में पारा और नीचे जाने का आसा अर्ज़त आया जा रहा है. ये लो मुह मिठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पुर्णिया वापस जाएंगे. जॉब छोड़ दिया है, मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या, और माबाबुजी क्या बोलेंगे? इसलिए मैं एक और मिठाई का डबबा लाएं, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया है. अरे, लोन अप्रूव हो गया, वो तो ठीक है, लेकिन पुर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ. इसलिए तो एक और मिठाई का डबबा अलग से लाया हूँ. अपने पुर्णिया में घर ले लिया है. पुर्णिया के e-homes panorama में. पुर्णिया में panorama group लेकर आये हैं. e-homes panorama, बड़ा घर, आलिशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के सग. अड़े-अड़े, आप क्यों मूमीठा करवा रही हो? क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं. घर वापसी की खुशी. पुर्णिया में e-homes panorama के संग. e-homes panorama, luxurious, lifestyle redefined.